दिन भर की सभी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले।
हेलो दोस्तों, अभी अभी आ रही है बड़ी खबर। पाकिस्तान के बालाकोट में आतंकी कैंप पर भारतीय वायुसेना के एयर स्ट्राइक के बाद अब भारतीय सेना की तरफ से एक बड़ी breaking news निकल कर आ रही है। भारतीय सेना ने की एक और सर्जिकल स्‍ट्राइक, Myanmar सीमा में घुसकर आतंक के ठिकाने किए तबाह। आतंकवाद के खिलाफ भारत का सख्त रुख कायम है और PoK में भारतीय वायुसेना की तरफ से जैश-ए-मोहम्‍मद के ठिकानों पर की गई हवाई कार्रवाई के कुछ दिन बाद भारतीय सेना ने अब Myanmar सीमा पर मौजूद आतंकियों के कई ठिकानों को नेस्तनाबूद कर दिया है। भारतीय सेना ने Myanmar सेना के साथ मिलकर इस ऑपरेशन को अंजाम दिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार उत्तर पूर्व के लिए बड़े और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो Myanmar में सितवे बंदरगाह के जरिए कोलकाता से मिजोरम से जोड़ते हैं, इन आतंकी संगठनों के निशाने पर थे। Myanmar का विद्रोही समूह Arakan Army ने मिजोरम सीमा पर नए ठिकाने बनाए थे जो कलादान प्रोजेक्ट को निशाना बना रहे थे। Arakan Army को काचिन इंडिपेंडेंस आर्मी द्वारा नॉर्थ बॉर्डर चीन तक ट्रेनिंग दी गई है और सूत्रों के अनुसार विद्रोहियों ने अरुणाचल से सटे क्षेत्रों से मिजोरम सीमा तक हजार किलोमीटर की यात्रा भी की है। सूत्रों के अनुसार पहले चरण में मिजोरम की सीमा पर नवनिर्मित शिविरों को ध्वस्त करने के लिए बड़े पैमाने पर संयुक्त अभियान शुरू किया था, जबकि ऑपरेशन के दूसरे भाग में नेटागा में N S C N के मुख्यालय को निशाना बनाया गया और कई शिविरों को नष्ट कर दिया गया। सूत्रों के अनुसार रोहिंग्या आतंकी समूह Arakan Army और नागा आतंकी समूह के खिलाफ दो सप्ताह लंबा संयुक्त भारत Myanmar ऑपरेशन चला। आतंकी समूह ने कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट की तरह भारत की कनेक्टिविटी परियोजनाओं के खिलाफ हमले की योजना बनाई थी।
इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।